आज के इस video में मेरे दोस्तों बड़ी ही वाइडली नोन, बहुत ही प्यार भरी पिंक एनर्जी। आज हम लोग बात करेंगे Rose Quartz के बारे में। I am pretty sure कि हर एक इंसान ने Rose Quartz के बारे में ज़रूर सुना होगा, Rose Quartz आपने ज़रूर देखा होगा। खासकर आजकल के यंगस्टर्स की बात करें तो वैसे ही लव लाइफ की तरफ थोड़े ज़्यादा वो लोग जो है आकर्षित रहते हैं, तो इस वजह से ही आ, ऐसा कोई इंसान नहीं होगा जिसने Rose Quartz को ना देखा हो या Rose Quartz के बारे में ना सुना हो। क्वार्ट्स नाम में ही आ रहा है, that means आप समझ ही सकते हैं क्वार्ट्स का ही एक फॉर्मेशन है। लाइट पिंक कलर में या फिर पेल पिंक ह्यूज के साथ में ये क्रिस्टल आपको जो है मिलेगा। बहुत ही प्रेटी, बहुत ही अट्रैक्टिव लुकिंग क्रिस्टल। आज की video में बात करेंगे Rose Quartz के बारे में, क्योंकि जहां Rose Quartz का नाम आता है लोग सिर्फ इसको जो है प्यार तक जो है सीमित रख देते हैं, बट ये क्रिस्टल मेरे दोस्तों लव से भी काफ़ी बढ़कर है, बहुत सारे benefits के साथ में आता है, जिसके बारे में आज के इस video में हम लोग बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और इसी तरह के अमेजिंग वीडियोस में मेरे साथ में वन ऑन वन कनेक्टेड रहने के लिए don't forget to subscribe to the channel. Also bell icon को भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई video डालूं आपको उसका इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल जाए। सो, मेरे दोस्तों, जो Rose Quartz है ये कनेक्टेड है आपके हार्ट चक्रा, अनाहत चक्रा से, जो कि है the seat of love, compassion, empathy and forgiveness. इन्हीं ब्यूटीफुल इमोशंस को आपके अंदर डेवलप करने में Rose Quartz बहुत अच्छे से काम करता है, बहुत ही बेहतरीन साबित होता है। तो आइए जल्दी से Rose Quartz के कुछ रीनोन benefits जान लेते हैं। Rose Quartz का benefit number one, develops self love. आज के ज़माने में यंगस्टर्स कह लीजिए या कोई भी इंसान कह लीजिए, लोग फंस चुके हैं प्यार ढूंढने की दौड़ में या प्यार करने की दौड़ में किसी दूसरे इंसान को। लेकिन अक्सर ये चीज़ हम लोग भूल जाते हैं कि सबसे पहले आपको खुद से प्यार करना ज़रूरी है, जिसे हम लोग Self Love, self care कहते हैं। अगर आप खुद से प्यार करेंगे, खुद खुश रहेंगे, तभी तो उस प्यार को, उस खुशी को किसी दूसरे इंसान के साथ में शेयर कर पाएंगे, राइट? जब तक एक इंसान खुद को ही प्यार नहीं करता, वो इंसान किसी दूसरे को कभी प्यार नहीं कर सकता। इन्हीं इमोशंस को, Self Love को, self care को Rose Quartz आपकी लाइफ में लेकर आएगा। अक्सर मैंने देखा है कई लोग खुद से नफरत करते हैं, सेल्फ हेट जैसी फीलिंग्स उनके अंदर डेवलप हो जाती है। अब जो इंसान खुद से ही नफरत करता है, कैसी वाइब्स आएंगी उसमें से? क्या अट्रैक्ट होंगे लोग उसकी तरफ? लोग उसे प्यार कर पाएंगे? नहीं। सबसे पहला कदम खुद को प्यार करना है, उसके बाद में बाहर प्यार ढूंढिए, लोगों को प्यार कीजिए। Rose Quartz को धारण करने का benefit number two, develops compassion and kindness in your life. एक बड़ी ही फेमस कहावत है जिसमें कहते हैं, in this world where you can be anything, be kind first. सबसे पहले इंसान बनना ज़रूरी है लाइफ में, उसके बाद में कुछ और, है ना। तो Rose Quartz जो है ये काम करता है आपके अनाहत पर, आपके हार्ट चक्रा पर। जब अनाहत सक्रिय हो जाता है वो इंसान का दिल बहुत बड़ा हो जाता है। वो इंसान जो है उसके दिल में से क्रूरता, क्रूर भाव जो है वो मिट जाता है और दया भावना, कंपैशन, Kindness वो डेवलप होती है। और आप लाइफ के किसी भी मुकाम पर पहुंच जाए, लाइफ में कुछ भी बड़े से बड़ा बन जाए, काइंड एंड कंपैशनेट होना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, हम्बल रहना बहुत ज़रूरी है। इसी चीज़ में Rose Quartz आपकी मदद करेगा। Rose Quartz पहनने का benefit number three, heal relationship problems. आज की दुनिया में relationships are the most fragile things. चुटकियों में रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं, चुटकियों में लोग एक दूसरे को छोड़ देते हैं, एक दूसरे से आगे बढ़ जाते हैं। क्यों होता है या कभी आपने सोची है ये चीज़? आजकल के जो कपल्स हैं वो एक दूसरे को समझते नहीं हैं, एक दूसरे की बात समझना नहीं चाहते, एक दूसरे को अपनी बात समझाना पहले चाहते हैं। इससे क्या होता है, मिसअंडरस्टैंडिंग्स बढ़ती हैं एक दूसरे के बीच में, रिश्तों के बीच में तनाव पैदा होता है, फिर रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं, लोगों की शादियां टूट जाती हैं, घर बर्बाद हो जाते हैं, ब्रेकअप्स हो जाते हैं। ऐसे ही कपल्स जिनके बीच में इस टाइम पर टेंशन वाला माहौल चल रहा है, किसी भी चीज़ को लेकर एक दूसरे से डिस्कस नहीं कर पा रहे हैं, बात नहीं कर पा रहे हैं, ऐसे लोग, ऐसे कपल्स अगर Rose Quartz को यूज़ करेंगे तो इनके बीच में एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, म्यूचुअल रोमांस डेवलप होगा। दोबारा से जो रिलेशनशिप में से स्पार्क मिसिंग हो गया था फिर से होगा, फीलिंग्स दोबारा से लाइट अप हो जाएंगी। ऑल्सो कुछ मेरे ऐसे व्यूअर्स जिनका अभी रिसेंटली में ब्रेकअप हुआ है और वो उस बुरे दौर से, डिप्रेसिंग दौर से गुजर रहे हैं, ऐसे लोग जो कि चाह कर भी अपने पार्टनर को नहीं भुला पा रहे हैं, ओवरकम नहीं कर पा रहे हैं, जानते हुए भी कि चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं, ऐसे लोग अगर Rose Quartz के साथ में वर्क करेंगे, Rose Quartz को धारण करेंगे, तो उनका ये जो हीलिंग प्रोसेस है, ये जो फेस है, ये थोड़ा सा स्पीडन अप हो जाएगा और उनको हेल्प मिलेगी उस रिलेशनशिप जो उनका पास्ट था उससे ओवरकम होने में। Now comes the benefit number four, rose quartz keeps you calm and peaceful. अब जो लोग जिन्हें कहते हैं ना, जिनका दिल बड़ा होता है, जिनका दिल अच्छा होता है, अच्छे दिल के लोग होते हैं, वो अक्सर पीसफुल रहने में बिलीव करते हैं, लड़ाई झगड़ों में बिलीव नहीं करते, शांति से चीज़ों को स्टार्ट करना, ख़त्म करना प्रेफर करते हैं, है ना।
माफ़ करना जानते हैं, फॉरगिवनेस होती है उनके मन में लोगों के लिए। कहते हैं ना, भगवान माफ़ करना जानता है, भगवान का दिल बहुत बड़ा है। वैसा ही बड़ा दिल हमें रखना है, वैसा ही फॉरगिवनेस हमें अपने अंदर रखनी है, काम रहना है, पीसफुल रहना है सिचुएशंस में, ताकि खुले दिमाग से चीज़ों को एक अच्छे नज़रिए से देख सकें। इस चीज़ में Rose Quartz बहुत आपकी मदद करेगा, हार्ट चक्रा को स्ट्रेंथन अप करेगा। हार्ट चक्रा स्ट्रेंथन अप होगा तो वैसे ही आपका दिल बड़ा होने लगेगा, उदार दिल, जिसे हम कहते हैं ना यार कि इस इंसान का दिल बहुत बड़ा है, ये तो खुले दिल से लोगों के लिए चीज़ें करता है और गिनता भी नहीं उन चीज़ों को। तो वैसा बड़ा दिल जो Rose Quartz है वो आपके अंदर वैसा इमोशन जो है जगाता है, वैसा काम आपको बनाता है, पीसफुल आपको बनाता है। आपके इर्द गिर्द क्या नेगेटिव चीज़ें चल रही हैं उनका इम्पैक्ट आपके स्टेट ऑफ माइंड पर नहीं होता, आपके दिलो दिमाग पर नहीं होता, आप काम रहते हैं, अपनी ही धुन में आप जो है मस्त हैं। Rose Quartz भी मेरे दोस्तों बहुत सारी फॉर्म्स में आपको जो है मिलेगा, क्योंकि मैंने बताया कि one of the most popular crystals है, तो इसकी मल्टीपल फॉर्म्स आपको मिलेंगी। Rose Quartz आपको बीड्स में मिलेगा, जिसकी माला आप पहन सकते हैं, जिसका crystals बहुत सारी गर्ल्स को मैंने देखा है पहनती हैं as a fashion accessory. Jewellery में भी Rose Quartz बहुत अच्छे से यूज़ होता है, रिंग्स में, आपके जो नेकलेस होते हैं गर्ल्स के उनमें, इयररिंग्स में, मल्टीपल जगह Rose Quartz का यूज़ होता है। इसके अलावा अगर आप Rose Quartz को प्लेस करना चाहते हैं अपने घर में, अपने वर्क प्लेस में, आप Rose Quartz के पिरामिड्स बाय कर सकते हैं, Rose Quartz के स्पेयर्स आते हैं, Rose Quartz के पॉइंट्स आते हैं, उनको आप बाय कर सकते हैं और अपने घर में, अपने वर्क प्लेस में रख सकते हैं, ताकि जो रिलेशंस हैं आपके कलीग्स के साथ में, आपके या आपकी फैमिली के साथ में आपके, वो भी सुधरें। अपने बेडरूम में जिन कपल्स की मैंने अभी बात करी, जो जिनका भी थोड़ा टेंस्ड फेस चल रहा है, वो अपने बेडरूम में अगर एक Rose Quartz का पिरामिड रख लें या Rose Quartz का पॉइंट रख लें, बहुत बेनिफिशियल उनके लिए रहेगा। ऑल्सो Rose Quartz काफ़ी सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स में भी यूज़ होता है। आपने देखा होगा अक्सर कि Rose Quartz के रोलर्स आते हैं जिनको फेस मसाज के लिए काफ़ी सारे लोग जो है यूज़ करते हैं। गुआशा एक प्रोडक्ट है जो कि आता है, तो Rose Quartz ब्यूटी प्रोडक्ट्स में भी यूज़ होता है। एंड अगर आप चाहते हैं इनमें से किसी भी प्रोडक्ट को बाय करना, तो इस तरह के जेन्युइन crystals हम लोग सेल करते हैं हमारी वेबसाइट पर। तो वहाँ पर आकर आप इंडिया के किसी भी कोने में बैठे हैं, आप जाकर अपने लिए घर बैठे ऑर्डर कर सकते हैं एंड ट्रस्टेड सोर्स से अपने लिए इन क्रिस्टल प्रोडक्ट्स को ऑर्डर कर सकते हैं। चार्ज करके हम इन crystals को आपके लिए भेजते हैं ताकि बेनिफिट आपका जो है वो मैक्सिमम रीप आउट आप कर सकें इन crystals से। ऑल्सो जाते जाते कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि मैं हर क्रिस्टल video के एंड में बताता हूं। अगर आप चैनल को फॉलो करते हुए आ रहे हैं, आप इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं। अगर आप मेरी ये फर्स्ट video देख रहे हैं तो इनको ज़रूर सुनिए। आप क्रिस्टल से मैक्सिमम बेनिफिट उठाने के लिए तीन पॉइंट्स को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। कई लोग सिर्फ पहन लेते हैं और इनमें से कोई पॉइंट का उनको आइडिया नहीं होता, फिर crystals उतना अच्छा इम्पैक्ट नहीं, आपको रिजल्ट्स नहीं दिखा पाते उतने, फिर लोग क्रिस्टल को ब्लेम करते हैं। तो इन तीन पॉइंट्स को ज़रूर ध्यान रखिए। पॉइंट नंबर वन है कि you have to trust the crystal energy.
भरोसा करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि Rose Quartz का एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर मैं एक Rose Quartz का ब्रेसलेट पहन रहा हूँ तो मुझे उसमें इंटेंशन सेट करनी है। सबसे पहले मुझे बताना है उसे कि मैं चाहता क्या हूँ, उसे क्यों पहन रहा हूँ मैं उसको। फॉर एग्जाम्पल, मैं अपने रिलेशनशिप को हील करने के लिए Rose Quartz को धारण कर रहा हूँ, तो मैं बोलूँगा कि इस ब्रेसलेट को पहनने से मेरा रिलेशनशिप हील हो गया या मेरा रिलेशनशिप हील होने लग गया है। इस तरीके से हम यूनिवर्स को बताते हैं। reiki में मैनिफेस्टेशन को हम लोग इस तरीके से करते हैं। इस तरीके इंटेंशन हम अपने क्रिस्टल में डालेंगे और उसकी एनर्जी पर ट्रस्ट करेंगे, भरोसा करेंगे कि हाँ, इसको पहनने से ये चीज़ हो गई, तो ऑटोमेटिकली वो चीज़ होने लग जाएगी आपकी लाइफ में। सेकेंड चीज़ जो है इसका ध्यान रखना है, क्रिस्टल की एनर्जी के साथ में कनेक्ट करना है। ऑल्दो सिर्फ पहन लेने से भी आपको बेनिफिट्स दिखने लगेंगे, बट मैक्सिमम बेनिफिट पाने के लिए एनर्जी से कनेक्ट करेंगे। कैसे करेंगे? ध्यान लगाएंगे, मेडिटेट करेंगे। लंबे घंटों तक ध्यान लगाने के लिए आपसे नहीं कह रहा हूँ मैं, सिर्फ दिन के पाँच, दस, पंद्रह मिनट, आधा घंटा भी अगर आप निकाल सकते हैं, ध्यान लगाएंगे, चक्रा meditation करेंगे, जिसके ऊपर मैं एक video लाऊंगा बहुत जल्द। साथ में इन crystals जो है इनको यूज़ करेंगे meditation के टाइम पर, तो आप इस क्रिस्टल के साथ में कनेक्ट कर पाएंगे इसकी एनर्जी से, और ये और भी ज़्यादा आपके साथ में अलाइन होकर काम करेगा आप पर। पॉइंट नंबर थ्री, crystals को टाइमली क्लेंस एंड चार्ज करना बहुत ज़रूरी है। जिस तरीके आपके फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो जाती है यूजेज के बाद में, उस तरीके लेमन लैंग्वेज में crystals भी जो है वो भी डिस्चार्ज हो जाते हैं, क्योंकि crystals आपकी auric field में रहते हैं। दस तरह की negative vibrations, negative energies, psychic attacks को जो क्रिस्टल है वो केटर करते हैं, उनको ब्लॉक करते हैं, अब्सॉर्ब करते हैं, जिससे टाइमली, जिसकी वजह से आपको अपने क्रिस्टल को क्लेंस करना एंड चार्ज करना बहुत ज़रूरी है, ताकि वो अपने ऑप्टिमल जो रिजल्ट्स हैं वो आपको प्रोवाइड कर पाए। क्लेंजिंग एंड चार्जिंग कैसे करते हैं इस पर बहुत जल्द एक video आएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लेना ताकि वो video आप मिस आउट ना कर दें। सो ये थी दोस्तों आ, मेरी आज की video Rose Quartz के ऊपर। I am pretty sure ये video आपके लिए हेल्पफुल रही होगी एंड धारण कीजिए आप Rose Quartz को और इसके मैक्सिमम बेनिफिट्स उठाइए। कोई भी क्वेश्चंस आपके इस क्रिस्टल से जुड़े हुए या किसी और क्रिस्टल से जुड़े हुए हैं, उनको कमेंट सेक्शन में आप छोड़ना ना भूलें, मैं ज़रूर उन्हें आंसर करूँगा। एंड अगर आपको ये video पसंद आई हो तो video को आप लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि नेक्स्ट video जो मैं डालूं इसके बाद में या कोई भी फ्यूचर वीडियोस डालूं, हम लोग वन ऑन वन ऐसे ही जुड़े रहें और एक दूसरे को हील करते रहें। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।